हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करेंगे waaree renewable technology के बारे में। Waaree Renewable Technology जैसा हम लोग जानते हैं एक रिन्यूएबल सेक्टर का शेयर है और ये बेसिकली सोलर प्लेट्स पे काम करता है। इसके पास बहुत सारे पोर्टफोलियो है, बहुत डिफरेंट डिफरेंट टाइप के सोलर प्लेट्स ये इंस्टॉल करता है, like ground mounted, roof roof top solar और फ्लोटिंग सोलर, मतलब जो अगर पानी में लगाया जाता है तो बहुत सारे के सोलर एंड रिन्यूएबल सेक्टर का शेयर है। रिन्यूएबल सेक्टर ही फ्यूचर है इंडिया का। हम ये इसके कहने का ये मतलब नहीं है कि आप इस शेयर में पोजीशन बना लीजिए और आपको एक अच्छा रैली देखने को मिल जाएगा। अगर आप इसके फंडामेंटल एनालिसिस खुद से कर रहे हैं और आप किसी का एडवाइस और सेबी रजिस्टर्ड एडवाइजर से पूछने के बाद, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से पूछने के बाद ही इसमें आप पोजीशन बनाइएगा। अभी फिलहाल आज के डेट में इसने फाइव परसेंट का अपर सर्किट लगाया है इस शेयर में, और इस शेयर में अपर सर्किट आज के सुबह नाइन थर्टी के अराउंड ही लग गया था और उसके बाद से इस शेयर में बिल्कुल भी बाइंग एंड सेलिंग नहीं हुई है। इसमें एक अपर सर्किट बहुत फिनोमिनल तरीके से इमीडिएटली हर बार जब भी लगता है ये अर्ली हाफ में ही लग जाता है। अगर आप इसके एक वन मंथ के ग्राफ को देखेंगे तो ये फाइव परसेंट डाउन है, सिक्स परसेंट, और सिक्स मंथ के ग्राफ देखेंगे तो ऑल अपने ऑल टाइम हाई से थर्टी वन परसेंट करेक्टेड है। अभी हाल ही में ये अपने ऑल टाइम हाई से थर्टी सेवन परसेंट करेक्टेड था और अभी करेक्शन के ही फेज में है। अगर इस Waaree Renewable Technology के हम लोग थोड़ा सा ग्राफ को देखने की कोशिश करें ना, अगर फिफ्टी डे डीएमए की और फोर्टी डे डीएमए के बारे में बात करें, अगर आपको होप ये डेटा पता होगा, अगर नहीं पता हो तो हम आपको बता दें। होप आपको ये स्क्रीन दिख रही है। अगर ये देखिए आपको स्क्रीन दिख रही होगी, ये जो येलो लाइन आप देख पा रहे हैं ना, ये येलो लाइन है फिफ्टी डे डीएमए, ठीक है। ये जो आप स्क्रीन पे देख रहे हैं येलो लाइन, ये फिफ्टी डे डीएमए है, DMA daily moving average, fifty day DMA है। और यही अगर आप देखेंगे तो ये जो ग्रे लाइन है ये टू हंड्रेड डे डीएमए है, टू हंड्रेड डे डीएमए। और पर्टिकुलरली ये जो शेयर है अभी फिलहाल अपने फिफ्टी डे डीएमए से नीचे ट्रेड कर रहा है। ये अभी तक का अ, अभी अभी शेयर ने और पहले भी फिफ्टी डे डीएमए से नीचे का डिप ऑलरेडी दिखाया था, पर फिर से एक बार फिफ्टी डे डीएमए का डिप दिखा रहा है। तो इसको आप देख सकते हैं कि टेस्टिंग का तो ये फेज है, ये एक सपोर्ट, बहुत स्ट्रांग सपोर्ट इस शेयर का यहाँ से दिखा है और यहाँ से फिर से ये शेयर बाउंस बैक किया है। अगर आप देखेंगे इंट्राडे डील के बारे में बात करें तो आज के डेट में बहुत बड़ा कोई डील देखने को एज सच मिला नहीं। अगर ट्वेंटी सेवेंथ यानी कि यस्टरडे की बात करें तो यस्टरडे चार, चार बड़े डील देखने को मिले थे, जो कि ऑल टुगेदर कल के दिन में, जो कि ऑल टुगेदर यहाँ पे आपको दिखेगा छः से सात करोड़ का, यहाँ पे आपका सिक्स सी आर के आसपास का यहाँ पे बिग इंट्राडे डील एक दिन में देखने को मिला। अ, अगर इस शेयर के वॉल्यूम के बारे में बात करें तो आज का वॉल्यूम जो इस शेयर का था वो एक लाख का था और कल का जो शेयर का वॉल्यूम था वो तीन लाख का था। तो शेयर बहुत सही तरीके से आज अपर सर्किट लगाया है और आने वाले टाइम में इसका फ्यूचर होने वाला है। पर डेफिनेटली अगर आप इस शेयर में पोजीशन बनाएंगे तो अपने फंडामेंटल एनालिसिस जरूर कर लीजिएगा। हालांकि इस वीडियो, इस पर्टिकुलर चैनल पे बहुत सारे वीडियो इस कंप्लीट शेयर पे फंडामेंटली एनालाइज्ड, अ, वीडियो हम ऑलरेडी बना के पब्लिश कर चुके हैं। तो आपको अगर किसी भी हेल्प की जरूरत हो तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए, और आने वाले किसी भी शेयर के बारे में अगर आपको फंडामेंटली एनालिसिस चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं बिना किसी हिचकिचाहट के। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay tune, take care, thank you so much guys. और आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि हम लोग कनेक्टेड रहें।